Hello friends, aap sabhi का technical dilsad youtube channel पे फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा खास और बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसा एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा जिस एप्लीकेशन को अगर आप अपने फ़ोन में सिर्फ डाउनलोड करके रख देते हो ना, तो आपके फ़ोन में जो भी कॉल्स आएंगे, जितने भी लोग कॉल करेंगे आपके फ़ोन में, उस कॉल को आपको पढ़ना नहीं पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, मान लीजिए अगर आप किसी का नंबर सेव करके रखे हो और वो आपको कॉल करते हो तो आप उसका नाम पढ़ते हो, नंबर देखते हो कि किसका कॉल आया है, किस नाम से आया है, फिर आप उस कॉल को रिसीव करते हो। लेकिन दोस्तों, इस एप्लीकेशन को अगर आप अपने फ़ोन में डाउनलोड करके रख देते हो तो आपको नाम पढ़ने की या फिर नंबर देखने की ज़रूरत नहीं है। ऑटोमेटिक आपका फ़ोन उस कॉलर का नाम बता देगा जिसने भी आपको कॉल किया था। तो इस तरीके से एप्लीकेशन काम करता है दोस्तों। अगर आप भी इस एप्लीकेशन के बारे में जानना चाहते हो डिटेल्स में और अपने फ़ोन में डाउनलोड करना चाहते हो तो फिर ये वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटे को जरूर दबा लीजिए। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाके ये वाला एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों, इस एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप अपने फ़ोन में ओपन कर लीजिएगा। ओपन करते ही आपके सामने कुछ ऐसा वाला पेज खुल के आ जाएगा और यहाँ पे आपको गो लिस्ट पर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे और एक पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आपको अलाउ की परमिशन दे देना है, जो भी परमिशन मांग रहा है आपसे यहाँ पे आपको परमिशन दे देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कॉलर नेम स्पीकर, दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक करना है कॉलर नेम स्पीकर पर। इसके बाद क्लोज पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे सेटिंग, यहाँ पे आपको सेटिंग करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप जितने भी सेटिंग देख पा रहे हो ना, यहाँ पे सबको यहाँ पे ऑन कर देना है। जो भी ऑफ रहे ना, इसको सबको ऑन कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों इन सभी सेटिंगों को ऑन करने के बाद आपको कुछ भी नहीं करना है। दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, आपको बैक चले जाना है। और बैक चले जाओगे जब, और जैसे ही आपके फ़ोन में अब कॉल करेगा ना, कोई भी इंसान अगर आपके फ़ोन में कॉल करता है तो उसका नाम ऑटोमेटिक आपका फ़ोन बता देगा कि किसने आपके फ़ोन पे कॉल किया। तो दोस्तों आपको नाम पढ़ने की या फिर नंबर देखने की ज़रूरत नहीं है, आपका फ़ोन अब खुद ब खुद उसका नाम बता देगा जिसका भी कॉल आएगा। तो है ना कमाल की एप्लीकेशन। छोटा सा है दोस्तों, इस पर सेटिंग करना है, इसको ऑन कर देना है और जो है आपको बैक चले जाना है, इन सभी को ऑन कर देना है इसके बाद, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से भी डाउनलोड कर लीजिएगा। दोस्तों कमाल की एप्लीकेशन है ये एप्लीकेशन, अगर आप अपने फ़ोन में डाउनलोड करोगे तो आपकी फ़ोन की चार चांद लग जाएगी। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ कि छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटे को जरूर दबा लेना। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।